मेरी आवाज क्लियर आ रही है बेटे सभी को गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग तो चलिए अगर सबसे पहले एक छोटी से अनॉंस्मेंट कोई भी student ये लिक्चर जो है first time देख रहा होगा तो बिटा ये हमारी chapter wise revision series है इसके पहले के chapters और GST के यहाँ पे जितने भी sessions हुए है live sessions कम recorded sessions ये description column में आपको playlist दी है सभी sessions उसमें आपको मिल जाएंगे ये chapter wise revision series में notes आपको कैसे मिलेगी इसके लिए आपको हमारे v smart academic के portal पे कैसे login करना है मैंने lecture 00 और lecture 01 में अच्छे से explain किया हुआ है as well as description column में जो telegram link दिया हुआ है वो आप join जरूर कीजिएगा उसमें आपको सारी notes जो भी मैंने chapter wise revision series में use की है वो आपको मिल जाएंगे लेकिन वो chapter wise uploaded है इसलिए आपको थोड़ा browse करके देखना पड़ेगा तो आपको सारी notes मिल जाएगी और एक बाद हमारा chapter wise revision series कतम हो जाता है तो उसके बाद में मैं एक google drag की link बना के सारे उसमें chapters upload कर दूगा क्योंकि मैं यहाँ पर जो है जो notes है मैं daily basis पर बना रहा हूँ यह चार्ट को daily basis पर update कर रहा हूँ ठीक है तो एक लंबी सास लो और को जो भी हुआ अच्छा हुआ जो भी होगा बहुत अच्छा होगा आए हम कुछ अच्छा करना है चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर हमने input tax credit और input tax credit में यहाँ पर just a minute हाँ यह सबसे पहले बता दो बेटा कि यह revision जो है वो final के लिए है ठीक है इंटर का revision session आज evening में आएगा ठीक है चलिए start करें yes or no how's the Josh कहिए हाई sir अच्छा चलिए तो ITC chapter में आमने section 16 देख लिया था उसके बाद में यहाँ section 17 5 block credit की सारी provisions देख लिया थी okay चलो अब next आते है यहाँ पर section 17 1 2 और 3 तो yes यहाँ में final level पर थोड़ा detail में देखना है section 17 1 2 और 3 now section 17 1 और 2 क्या कहता है 17 1 और 2 यह कहता है कि अगर आप कोई यहाँ पर जैसे मैं diagram से थोड़ा में diagram से explain करना चाहोगा आपके सामने 3 cases लाना चाहोगा okay case 1 अगर कोई inputs capital goods और input service exclusively यहाँ पर ऐसे outward supply के लिए use हो रहा है जो taxable है या फिर okay zero rated supply है यह by mistake यह आ गया एक minute zero rated supply है जो आप उसमें S E Z भी कह सकते हूँ यह by mistake exempt आ गया तो यह correction कर लेना अधरवाइस मैं correction करके फिर से chart upload कर दूगा पर आप नहीं कर लेना तो बेटा यहाँ पर अगर exclusively वो taxable या zero rated supply के लिए use किया जा रहा है तो वो situation में आपको पुरे inputs और capital goods और input service के credit मिल जाए है लेकिन अगर वोई supply यहाँ पर exempt या non taxable या non business purpose के लिए क्याल रहा है exam exam में only exam उसके बाद में non taxable supply होगा नील rate supply होगा या फिर यहाँ पर non business purpose के लिए use किया जा रहा है और वो inputs और capital goods input service exclusively उसके लिए use किया जा रहा है तो उसका ITC नहीं मिलेंगा है यह तो कोई problem ही यह तो clear है लेकिन आपको सामने challenges कब आते हैं आपके सामने challenges जब आते हैं जब commonly part होगा देखो यह diagram देखिएगा तो आपको बहुत अच्छी समझेगा है बहुत सी बार organization में ऐसा होता है कि आपके दो type के supply होते हैं में भी इन सेम ब्रांच इन डिफरेंट ब्रांच अंडर सेम जी स्टीन समझेगा महाराश्रा में मेरी एक से ज्यादा ब्रांच से कही taxable supply कही exam supply है या फिर एक ही ब्रांच में जैसे वी smart academy में हम training coaching services देते हैं साथ साथ में booksell भी करते हैं तो हमारा exam supply भी है और taxable supply भी है तो वो situation में यहां पर credit allocation कैसे होता है जो inputs capital goods input service exclusively use हो रहा है taxable के लिए उसके credit तो मिल जाएगे 100% मिल जाएगे जो आप trace करते हो input capital goods input service और वो exclusively exempt या non business purpose के लिए तो उसका IT से आपको नही ही मिलेंगे यह तो clear है लेकिन what about common input common input service और common capital goods इसको कैसे हम allocate करें क्योंकि single bill है goods का nature ऐसा है कि वो commonly used होता है और फिर separate होता है यह single bill में purchase होता है तो ऐसे situation में उन्होंने allocation method जो दी है वो rule 42 और 43 में दी है और final level में हमें यह बहुत detail में discuss करना है तो rule 42 43 का allocation इसलिए यह जो section द अब हम आप चार्ट के उपर आजा कोई भी goods or services यहाँ पर partly for business purpose और partly for non-business purpose यह section 72 172 कहता है partly for taxable and partly for exam supply तो वो case में यह provision कहती है 171 कहता है कि जो credit allocated है for business purpose उसके IT से आपको मिल जाएगे और जो credit exclusively taxable supply के लिए है उसके IT से आपको मिल जाएगे लेकिन अगर कोई commonly used हो रहा है commonly use हो रहा है और आप by forget okay directly नहीं कर सकते exclusive नहीं पता चल रहा है okay common input capital goods input service जो non-business यह exam के लिए और taxable यह business के लिए हो रहा है तो उसका allocation जो है उन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है okay rule 42 और 43 अब rule 42 और 43 पढ़ने के पहले मैं आपको थोड़ा यहाँ पे exam supply in the context of section 73 आपको कैसे लेना है okay आपको section 73 में जब भी exam supply consider करोगे तो यहाँ okay section 247 के इसाब से जो definition में exam supply में आता है क्या क्या आता है चलो बोलिए फटा फट क्या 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 आता है नील रेट आता है वोली exam आता है यह non-dexable आता है यह तो include हो गई साथ साथ में okay section 73 के लिए only section 73 के लिए आपको तीन supply और add करने पड़ेंगे कौन से तीन supply add करने पड़ेंगे RCM यहने अगर कोई supplier है जिसका supply RCM में मतलब वो tax supplier नहीं दे रहा है recipient दे रहा है जैसे example की तोर पे lawyer की service okay individual advocate होगा या form of advocate होगा तो form of advocate या individual advocate का reverse चा जाता है recipient business entity tax द उस lawyer के लिए वो अगर हम ITC की बात करें section 17 3 की बात करें तो उस lawyer के लिए जो supplier है वो exam supply माना जाएगा और उस supply के लिए जो भी restriction लगने वाले है section 17 1 में 2 में क्योंकि वो exam supply मान लिया तो ITC नहीं मिलता है याने RCM में तो इतना परिशानी है कि जो supplier supply कर रहा RCM वाला बिचारे को credit भी नहीं मिलता है क्योंकि exam supply मान लिया जाता है और recipient जो है ओके यहाँ पर उसका tag देता है और government को tag भी मिल रहा है और supplier के credit भी जा रहा है what your rate में भी transaction in securities देखो securities transaction जो है goods और service के definition में नहीं आते है लेकिन specially for section 17.3 के लिए उन्होंने यह कहा है कि transaction in securities यह exam supply कहा जाएगा इसलिए आपके जिमाग में confusion आ सकता है कि sir यह goods के definition में नहीं आता है service के definition में नहीं आता है फिर इसको supply कैसे बोला गया बोला गया 17.3 के लिए बोला गया उसके बाद में transaction in securities यह exam supply कहा जाएगा मतलब आप खुछ securities के transaction कर रहे हो broker कर रहे है etc और उसकी value कितनी ली जाएगी तो 1% of sales value उतने proportionate value का आपको ITC नहीं दिया जाएगा और sale of land and building देखो sale of land and building वैसे तो supply नहीं है क्योंकि वो schedule 3 में आता है come on वैसे तो supply नहीं है क्योंकि व वो exam supply माना जाएगा मतलब builder lobby को यह clear message है कि अगर आप यहां पे building बनाओगे जो intended for sale है उसमें आपको ITC मिल सकते है subject to various notification in construction sector उसमें आप ITC claim कर सकते हो लेकिन एक बार आपको completion certificate मिला और बात में आपने कोई building बेचा या land बेचा तो उसमें use होने वाले ICG और ISK आपको ITC नही और मैं आपको बता दूँ आगे जब हम E by F भी लोगे क्योंकि हमें आगे एक formula लेना है E by F जिसमे value of exam supply लेना है तो उस value of exam supply में उस formula में आप ये दो चीज़े भी consider करोगे उस value of exam supply में transaction security और sale of land and building भी consider करोगे लेकिन एक बात समझ लो आपके ITC तभी जाएगे अगर non-taxable supply हो या exam supply हो आपके ITC तभी जाएगे जब वो exam supply की definition में आता है मतलब ये 6 इसमें आता है तो ये ITC नहीं मिलेगे ये non-business purpose के लिए एक note है जो बड़ी important है मैं एक minute में समझाना चाओगा अगर समझ में आई तो बहुत अच्छी बात है वो कौनसी note है आप है ये 6 के अलावा अगर schedule 3 की कोई activity है तो वो exam supply में consider नहीं होगी ये special explanation है मतलब क्या हमने schedule 3 में जो भी exam supply के parameters देखे है उसमें sale of land and building exam supply में है ये बाकी जो भी supply होगे schedule 3 के क्यों नहीं हो आपको ITC पर कोई restriction नहीं है आप ITC ले सकते हो जैसे employer employee में तो ITC का सवाली नहीं आता है और के court fees वगरे funeral वगरे लेकिन मैं आपको एक बात बता दू actionable claim actionable claim के लिए कोई input capital goods input service लिया होगा आपने तो आप ITC ले सकते हो या और के para 7 पर 8 में बाहर के बाहर transactions हुए या यहां पर वेराउस के पहले transaction हुए और उसके लिए आपने तो वो एक्जम supply नहीं माना जाएगा मतलब इसी इस आइरनी वैसे देखा जाया है तो पैरा 3 वाले activity supply ही नहीं है पर 17.3 के लिए आपको अलग से देखना पड़ेगा 17.3 में ये कहा गया है कि sale of land and building वो exam कहो बाकी के supply के लिए हम आपको रियायत देते है वो schedule 3 क्यों नो schedule 3 activities हो पर वो exam supply में नहीं मानी जाएगी मतलब आपको ITC दिए जाएगा और उसमें आखरी explanation है section 17.3 में exam supply लेते वकि ये explanation भी है जब आप पढ़ोगे rule 42-43 मैंने वो यहाँ add कर दिया वो यह है कि interest discount income on loan advances or deposit मतलब loan advances or deposit पे जो interest मिलेगा और कि वो भी exam supply के लिए consider नहीं होगा मतलब bank यहाँ पे आपको आपके saving account में interest मिल रहा है तो आप कहोगे अरे उसका proportionate ITC जो है reverse करना पड़ेगा नहीं reverse करने के कोई जरुवत नहीं है जो भी loan advances or deposit पे मिलेगा और के यहाँ पे वो जो interest or discounting है वो exam supply में consider नहीं होगा यानि आपको E by F formula उसके लिए लगाने के जरुवत नहीं है except banking and financial institution उनके लिए consider किया जागा बागे किसे के लिए नहीं और value of supply service by transportation of goods by vessel from custom station in India to outside India मतलब क्या कोई transportation in a vessel supply कर रहा है और India से इंडिया के बाहर supply क्या तो उसे भी exam supply नहीं कहा जाएगा क्योंकि वो export related service दे रहा है इसलिए E by F का formula अपला है नहीं होगा yes clearly समझ में आया बेटा तो यह exam आप जब 17-3 पढ़ोगे और यह rule 42-43 अपलाए करोगे तो exam supply को किस तरह से interpret करना तो यह 6 activity exam supply में बाकी schedule 3 के activity exam supply में नहीं मानी जाएगी और यह 2 activity भी exam supply में नहीं मानी जाएगी जिसके IT से आपके reverse नहीं होगे चलो अब देखते है रूल 42-43 अब मैं जो आपको यहाँ पढ़ाने वाला रूल 42-43 आपको immediate एक काम करना है और वो कौन सा वो आपको मेरे question में rule 42-43 के जितने भी questions है वो सब read करना है और उसमें से एक question rule 42 का जो सबसे tough लगता है आपको पूरे presentation के साथ जिसमें सारे parameters कवर की है अभी करना है time waste नहीं करना है देखो अभी करोगे तो बहुत फायदा होगा और एक question rule 43 का जिसमें सारे parameters कवर की है यह दोनों questions solve करके presentation के साथ सभी notes के साथ complete करना है क्योंकि फिछले continuous के यहाँ पे दो तीन exam अगर देखते हो तो हर alternate exam में rule 42 43 का questions आपको पूछा जा रहा है important rule है अब चलो rule 42 जो है वो अगर common input और input services use हो रहे for exempt या taxable या non business और business purpose के लिए तो वो case में apportion कैसे किया जाए और कितना credit आपको मिलता है और कितना credit reverse करना पड़ता है इसके बारे में पूरा mechanism बता था और rule 43 specially for capital goods है दहान से सुना okay specially for capital goods है चलो rule 42 की सबसे पहले बात करते है rule 42 में यहाँ पे backward approach use किया है दहान सुनना rule 42 में backward approach use किया है तो rule 43 में forward approach use किया हुआ है okay for credit allocation ठीक है तो अब backward approach use किया है का मतलब किया अब इसमें मैं short form जो भी use कर रहा हूँ यहाँ पे मैंने बता दिया IT मतलब input tax I मतलब inputs IS मतलब input service CG मतलब capital goods clear तो अब यहाँ पे backward approach किया यह कहते है कि जो भी आपके ITC update होगे okay ITC update होगे अब जो भी आपके इसमन के सारे ITC update होगे फिर वो block credit के हो फिर non business के हो exclusive हो common हो सब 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 जो भी update हुए है उसको कैदो T okay तो total input tax on input plus input service पहले total ले लो भाई okay backward कहीश है backward कहीश है पहले total ले लो और फिर बाद में हम उसमें से less करते जाएगे यह backward approach है okay तो आप जब problem solve करोगे तो problem solve करते वक आपका view क्या होना चाहिए सब से पहले total ले लिया फिर अगर A की GST दिया होगा अगर C GST, H GST, IGST होगे तो तो तीन column बना लो okay पहले total उसके बाद में step by step okay आपको यह learn करना पड़ेगा यह denotation यह अगर आप problem solve करते वक यूज करोगे तो इसके ओपर marks है T1, T2, T3, T4 कुछ नहीं पांच मिनट अगर आपने देहन दिया तो आपको यह denotation यह दो जाएगे फिर उसमें से less less क्या करना presentation देखिएगा T1, T2, T3 और okay यहाँ पे यह तिनो लेने के बाद C1 दिखना चाहिए आपका ऐसा ना चाहिए यह तिनो डिड़क करने के बाद बचा C1 okay तो T1 क्या है T1 यह है बटा input tax on I plus IS use exclusively for non-business purpose problem में दिया है कि यह inputs and input service non-business के लिए use किया गया exclusively मैं आपका धहल लाना चाहोगा exclusively okay धहल लाना चाहोगा exclusively अगर यह exclusively non-business purpose के लिए है तो चलो उसको less कर दो okay फिर आपका presentation एक ही GST होगा तो वो अगर C GST, S GST, IGST होगा तो तो तीनों मैं से less कर दो उसके बाद में next input tax on I plus IS use exclusively for exam supply okay exam supply में क्या तो हमने उपर देखा okay उपर exam supply में आपको कैसे याद रखना है कि यह 3 supply okay plus यहाँ पर 4, 5, 6 ऐसे total 6 supply exam supply माने जाएगे तो इसमें कोई exclusive use होगा okay तो वो exclude कर दो हाँ लेकिन सर यह बताईए कोई inputs, capital goods, input service यह कहा है कि interest, discount के लिए use किया गया नहीं और कि वो exam supply नहीं माने जाएगा या transportation of goods from Indian custom station to outside India उसके लिए कोई inputs, capital goods, input service लो तो वो exam supply नहीं माने जाएगा उसके पूरे credit लेना यह exam supply मतलो 6 supply okay तो यहाँ पर जहां तक देखा जाए तो exclusively जो exam supply के लिए है okay वो exclude कर दो चलो यह दोने exclusive exclude होगा यहने T1 less होगा T2 less होगा फिर क्या करो T3 क्योंकि आपने total T लिया हुआ है इसके वज़े से block credit के भी credit होगे तो 17.5 जो हमने देखे तो 17.5 में क्या देखे तो चलो मेरा चार्ट आपको definitely help करेगा यह पूरा list हमने 17.5 में लेखा okay motor vehicle एने convince sector पूरा convince हमने देखा okay की convince related क्या क्या blockage दिये गए motor vehicle है, vessel है, aircraft है उसके बाद में उसकी related services है उसके बाद में आपके industry में use होने वाली services जो sale के लिए नहीं है business के अंदर use होने वाली services उसके restrictions दिये है वो हमने देखा उसके बाद में construction sector की restrictions देखे उसके बाद में यहाँ पे other restrictions हमने देखे with this clarification तो जो भी block credit वाले ICG और IS है वो आप exclude कर दो उसके बाद में okay T लेने के बाद T1, T2, T3 यह तीनों deduct कर दिये तो problem imagine करो problem imagine करो कि आपने total T ले लिया less T1, T2, T3 कर दिया या फिर आपको ऐसा भी table बनाना पड़ सकता है कि पहले कितने credit है फिर उस okay दो table बनाने पड़ सकते है कि पहले credit eligibility का table okay problem solving करते वक्त आप देखो कि पहले total credit eligibility का कि इस मंद में क्या-क्या यहाँ पे किसका credit हम ले और उसके बाद में T1, T2, T3 okay उसके बाद में allocation table तो यह इस पर आपको बहुत properly ध्यान रखना है कि presentation कैसे करना है मैं तो एक problem ने दो problem कह रहा हूँ कि पुरा complete solve करके देखना तो आपको confidence आएगा और exam के पहले दीन भी specially यह area में अभी कह रहा हूँ यह area में आपको at least एक problem तो भी solve करके देखना है पुरा complete चलिए फिर यह आगया यहाँ पर हम बात कर रहें T3 block credit deduct हो गया बचा क्या C1 C1 remaining ITC credited to electronic credit ledger अब law क्या कहता है कि यह आप सब calculation आपके Excel में कर लो और आप जो है electronic credit ledger में बाकी का ITC transfer कर दो मतलब आप जब GSDR 3B फाइल करोगे तो 3B में यह तीनों deduct करने के बाद इतना ITC transfer कर लो अब मेरे सामने क्या प्रोब्लम है मेरे सामने है कि exclusive वाला मैंने exclude कर दिया block credit वाला मैंने exclude कर दिया लेकिन अब जो remaining है जो C1 कहा जाएगा यह remaining में क्या क्या है remaining में दो चीज़े है जो exclusively taxable के लिए वो भी है प्लस common वाले भी है हाँ तो government कहते है ले लो ले लो common वाले भी ले लो जो common वाले है वो भी ले लो और जो exclusively taxable के लिए वो भी ले लो और वो electronic credit ledger को transfer कर लो GSTR 3B में आप claim कर दो बस कतम अब फिर next step क्या करो आपने credit तो ले लिए credit ledger को transfer हो गया अब क्या करना आपको अब आपको आपके excel में एक backward calculation मतलब आपको एक calculation करना वो है कि जो credit exclusively taxable के लिए है उसके तो आपको मिलने वाले exclusively taxable including zero rate rate supply उसके तो आपको मिलने वाले तो वो अलग कर दो मतलब वो तो credit ledger को जा चुक है अगर वो credit ledger को जा चुक है तो ठीक है आप अपने back calculation में उसको अलग करो मतलब क्या अब जो बचेगा यानि आपका table imagine करो C1 निकल गया less less क्या तो जो taxable के लिए वो less कर दो तो बचेगा क्या C2 तो यह जो C2 बचेगा न यह C2 जो रहेगा यह purely common credit लेगे जिसका allocation आपको करना है इसलिए में इसको back out approach केता हो total पहले exclusive वाले exclude कर दिये फिर इसमें से taxable exclude कर दिया यह हमारे back calculation है और जो है यहाँ पे बचा commonly यह हुआ exam taxable या business non business का निकल गया हमारा अब यहाँ पे अब इसका allocation कैसे किया जाएगा C2 का बहुत simple है बहुत simple है यहाँ पे C2 का allocation कैसे किया जाएगा तो C2 का allocation है उनने दिया D1, D2 और फिर C3 अब वो देखो क्या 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 गयता है सब सिबल है D1 कैसे calculate करना है याद रखना पड़ेगा credit attributable to exam supplies कैसे निकल गया तो वो formula देखे D1 equals to E by F into C2 अब E याने क्या value of exam supply during tax period आपका tax period month होगा month quarter होगा तो quarter तो आपका जो भी tax period होगा तो ऐसे situation में यहाँ पे value of exam supply याने exam supply हमने क्या क्या देखा था हमने exam supply देखा था कि यह 6 supply यह 6 supply की value आपको लेनी है अगर आप builder हो तो जो completed building sale किया land sale किया उसकी value आपको लेनी है जो stamp duty value आपकी होगी securities बें transaction कर रहे है तो आपको 1% value लेनी पड़ेगी 1% value लेनी पड़ेगी तो यह जो rule है okay rule section 42 ने बेटा rule 42 यहाँ पर हमें देखना है चलो अब यह जो आपने ले लिया e by f तो जो भी value आई आपकी जो भी problem में दिया है 6 में से जो भी value दिया होगा उसकी value आपको ले लेना है f मतलब क्या turn over in state during tax period ख्याल रहे हैं हमें turn over in state लेना है during tax period f जो है तो अब नीचे एक note दिया है और note दिया है कि e और f e और f की value sorry यहाँ e and f sorry बरबर e और f की value अगर आपकी current tax प्रेड की नहीं मिलते हैं हो सकता है कि यह मन्द में मेरा कोई exam supply नहीं है अब ख्याल रहे हैं अगर यह मन्द में exam supply नहीं है इसका मतलब यह नहीं है कि आपको apportion नहीं करना है apportion तो करना ही पड़ेगा यह मन्द में exam supply होए है नो क्योंकि आपके common inputs और capital goods यूज हो रहे sorry common inputs और input service यूज हो रहे है कभी एक सवाल आ सकता है कि यह मन्द में नहीं है तो मैं पूरा credit ले लूँ क्या नहीं आपको apportion करना पड़ेगा तो वो क्या कहते है अगर E और F दूरिंग tax period अवेलेबल नहीं है तो आपको last tax period का E F और E and F लेना पड़ेगा अब एक सवाल आ सकता है sir इस मन्द का F अवेलेबल है पर E नहीं है तो क्या ऐसा हो सकता है कि last tax period का E लेलू और इस tax period का F नहीं अगर दोनों में से एक भी अवेलेबल नहीं है तो आपको इस मन्द का ITC allocation इस formula के इसाब से आपको last tax period का E and F दोनों भी लेना पड़ेगा समझा होगा तो yes sir कहिएगा तो यह तो था आपका formula इस तरह से आपको divan निकालना है उसके बाद मैं D2 कैसे निकालना है D2 जो है specially D2 credit attributable to non-business purposes ख्याद रहा है non-business यह exam का था हमने ले लिया non-business purpose का उन्होंने direct formula दिया है और वो दिया है 5% into C2 अब मैं आपको एक difference बता देता हूँ अगर problem में यह दिया है कि आपका जो आय और आय से exclusively non-business purpose के लिए है तो ओध आपने पहले हटा दिया और problem में यह भी दिया है कि कुछ input और input services commonly use हुई D2 तभी निकालना D2 हर case में मत निकालना D2 तभी निकालना जो problem में यह message आ रहा है clear दिखा दिया हुआ है कि कुछ ऐसे inputs और input services है जो commonly use हुई है business और non-business के लिए वो ही case में आपको D2 निकालना है और वो fix निकालना है 5% of C2 clear और बाकी जो है credit आपको मिल जाएगा मतलब क्या तो C2 minus D1 और D2 आपने exam का proportionate अलग कर दिया आपने non-business का अलग कर दिया तो यह आपकी eligible credit है और आपका ineligible credit कौन सा है यह arrow गलत आ गया यहाँ पे ineligible credit कौन सा है वेटा तो आपका ineligible credit है यह D1 और D2 और यह D1 और D2 आपको output tax liability में add करना पड़ेगा come on मैंने क्या कहा output tax liability में add करना पड़ेगा D1 और D2 ओके चलिए अब यह तो हुआ हमने इस साल के monthwise calculation किया ओके आगे का मैंने एक process दिया और आगे का process मैंने क्या दिया देखाऊ ओके यह आपको जनरली problem में नहीं करना पड़ता है इतना लिंदी problem नहीं आता है वो total year का exam supply total year का turn on in state और पुरे साल का और आपने monthwise और quarterwise निकालने के बाद पुरे साल का आपको निकालना पड़ेगा और पुरे साल का जो D1, D2 आया पुरे year का data लेने के बाद और आपने जो monthly निकाला है उसकी total उसमें कोई difference होगा तो वो आपको pay करना पड़ेगा या फिर वो आपको यहाँ पे अगर आपने excess ITC लिया होगा तो pay करना पड़ेगा और आपने ITC कम लिया तो government आपको उसका credit अलोग कर देगी नीचे procedure दिया है पढ़ना हो तो ठीक लेकिन exam purpose के लिए आज तक यहाँ तक ही problem पूझा गया है इसके problems आप solve करके देख लेना ये था rule 42 अब आते है rule 42 अच्छे से समझ में आया है बेटा अच्छे से समझ में आया है तो कही है yes sir मैं wait कर रहा हूँ just a minute अच्छे से समझ में आया है अब आये rule 43 में okay rule 43 अब देख लेटा rule 43 मैं शब्दों से समझाओगा आपको लेकिन ये मैं थोड़ा problem से समझा दू तो आपको और clearly समझ में आया है ठीक है तो निचे even मैंने निचे इसका problem में दिया है क्योंकि आप day before examination rule 43 ये समझने में आपको थोड़ी बहुत दिक्कत जाती है अगर आप ये problem थोड़ा मैं slow चलूगा अच्छे से समझ लोगे तो मैंने चाट में पहली बार पूरा problem system mechanism मैंने आपको दिया हुआ है और ये mechanism थोड़ा आप अच्छे से समझ लो तो definitely आपको जो है okay rule 43 में कोई दिक्कत नी जाएगी इसके बाद आपको बस एक काम करना है इसके बाद आपको जो है यहाँ पे at least rule 43 पे दो problem solve करके पूरा start से लेके end तक notes के साथ जरूर time जाएगा एक देर घंटा लेकिन rule 43 अभी दिमाग में आपके बैठना चाहिए yes or no ठीक है हाँ एक बात बता दू बेटा actually यह सिर्फ calculation वाला है यह आपको calculation बता के करना है यह portal पे इसकी C3 की कोई adjustment करने की जरूरत नहीं है आप already electronic credit laser में credit ले चुके हो सिर्फ आपको D1, D2 reverse करने पड़ते है यह C3 portal पे कुछ भी नहीं करना पड़ता है C3 जो है वेटा अगर किसी ने पूछा management नहीं की आपको net credit कितना मिला तो उसके calculation के लिए portal पे आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है चली आजाएए अब rule 43 का problem पे और कि उसके बाद में मैं आपको जो है यहाँ पे चार्ट समझा के देता हो और फिर आपका काम बनता है कि आप problem solve करोगे देखो मैं हमारा relevant month लोगा august हमारा relevant month है august tax period है समझे लोग आपको august का data दिया हुआ है august का data दिया हुआ है यह हमारा tax period है august का turn all आपको exam supply का 30 lakhs और taxable supply का 80 lakhs और 120 lakhs टोटल यहाँ पे दिया हुआ है चलिए done हाँ अब यहाँ august month में capital goods का apportionment की cases कैसी हो सकती है तो case 1 अगे बढ़ने के पहले यहाँ मैंने कुछ denotation यूज किया है पहला cg1 अगर cg1 आपका cg1 है अगर मैंने कहीं पे भी cg1 का है मतलब commonly used capital goods cg2 earlier use in exam supply फिर वो commonly shift हुआ और cg3 earlier use in taxable supply और बात में वो commonly में shift हुआ ठीक है अब देखिएगा सबसे पहले case 1 यह लेते है कि बहुत simple case है आपको data ऐसा दिया है कि in the month of august cg1 purchase किया in the month of august ठीक है अब एक बड़ा important word है कि ITC shown in the invoice जो cg1 हमने purchase किया उसका ITC जो है यहाँ पे 6 lakh show किया गया अब government क्या कहती है government यह कहती है अब मैं थोड़ा chart के साथ लोगा जो भी आपने capital goods खरीदे थे यह forward approach में लेना आपको ठीक है यह आपको forward approach में लेना है मतलब क्या अब यहाँ पे ऐसा नहीं लेना है कि total T फिर minus नहीं सीधा सीधा capital goods के bill देखना है अगर capital goods exclusively non business का है exclusively बहुत important है और वो non business का है तो उसके credit ही मतलो ठीक है तो आपको यहाँ पे problem solve करते वक अगर exclusive दिया है तो credit ही नहीं लेना है जो non business या exam या non business और exam common करके दिए तो उसके ITC claim ही मत करो अगर capital goods exclusively taxable supply के लिए है exclusively taxable supply के लिए तो उसके ITC आप ले सकते हो including zero rated supply एक difference मैं यहाँ बता हूँ अगर आप difference देख रहे हैं तो rule 42 में non business को अलग T1 दिया है exclusively को exam के लिए T2 दिया है यहाँ पे अलग अलग नहीं है यहाँ पे forward approach है अगर कोई capital goods non business या exam के लिए तो credit मत लो clear के दिया जिसके लिए small a उन्होंने denotation दिया है उसके बाद में जो taxable के लिए exclusive है zero rated supply के लिए exclusive उसके credit ले दो तिसरा यहाँ पे T3 जो दिया था वो इसके लिए दिया था कि I or IS अगर block credit वाले होगे तो उसको भी less करो क्योंकि वो backward approach से चल रहा था यहां forward approach ले रहे है इसलिए उन्होंने यह सुचा कि मैं क्यों यहां पे दू कि capital goods जो block credit है हम forward approach दी जा रहे है तो ऐसे case में अगर कोई capital goods block credit में आता होगा motor vehicle ले लो block credit में आ रहा होगा तो उसके credit वेसे भी नहीं मिलेंगे क्योंकि हमने approach forward लिया है इसलिए यहां पे block credit के बारे में कुछ भी नहीं कहा है क्योंकि वो already आपको नहीं लेना है वहां back route approach सा rule 42 में इसलिए कहा गया था clear अब आगे बढ़ते हैं यहां पे next अब जो भी आपका capital goods बचेगा small c में वो capital goods common ही रहेगा क्योंकि आपने exam case प्रॉब्लम दिया है मैंने यह common पे दिया है कि यह common का कैसे करना यह common जो capital goods है इसमें कुछ denotations जो है बड़े important है एक capital A capital A जो credit of that tax प्रेड लिया जाएगा जो capital A उसके बाद में आपको क्या denotations याद रखना है उसके बाद में आपको यह denotations की यहाँ tc okay denotation याद करो tc okay just याद करो फिर tm तो आपको capital A tc sorry यह मैं समझाओगा आपको एक बार फिर tc tm और उसके बाद में t e okay t t e क्या रहता e by f चलो इस denotation के साथ यह example समझाना चाहूगा in the month of August मैं तीन cases ले रहा हूँ यह August की तीन cases है अब देखो पहली case क्या कि कोई shifting नहीं हुआ पहले exam से common में आया taxable से common में आया नहीं simple problem इस month में मैंने cg1 खरीदा वो cg1 जो common है जो exclusive है पहले ही अटा दिये जो common है वो cg1 यहाँ पे ले रहा हूँ उसके बाद में यहाँ पे वो cg1 के invoice में gst 6 लाग था इसलिए मेरा credit भी a 6 लाग तो जो आपको common capital goods का इस tax period में credit मिलना है per machine wise उसको a बो तो a की machine खरीदी अगर आपकी 2 machine होती तो 2 a होते ही होती है तो अभी तो एक ही machine खरीदा एक ही machine खरीदा तो ए जो रहेगा machine 1, machine 2, table भी imagine करो machine 1, machine 2, machine 3, अभी एक ही machine है तो मैंने यहाँ पे 6 lakhs ले लिया अब जो law क्या कहता है इवन दो यह capital goods commonly use हो रहा है transfer to electronic credit leisure available full ITC पूरा ITC लेलो औके और यह capital goods की useful life 5 years assume करो तो यह rule 43 में जब भी आप solve करोगे तो capital goods की life आपको 5 years assume करना है ठीक है तो यह जो 6 lakh रुपे मैंने electronic credit leisure को transfer कर दिया इसे TC कहा जाता है यहाँ जो आप electronic credit leisure को transfer करते हूँ okay यहाँ पे plus जो switching का होता है switching का मैं बाद में लूगा तो उसको TC निकालना पड़ता है तो जो A है आपने electronic credit leisure को transfer कर दिया और total of A यह बनता है TC plus switching तो total of A जो credit leisure को जा रहा है plus switching का जो आएगा वो उसको कहा जाता है TC तो अभी हमारा TC 6 lakh है फिर आप निकालो TM तो capital goods की useful life आपने कितनी आजिम की है तो capital goods के लिए आपने life कितनी आजिम किया 5 years मतलब 60 months तो यह जो 6 lakh है divided by 60 और पर month आपका हग सभी capital goods की life आपको पांसल imagine करनी पड़ेगी वो कम होया जाद हो ओके up to 5 years maximum उससे जादा नहीं तो आपने divide by 60 किया मतलब क्या पर month common credit कितना आ रहा है आपका पर month covered credit 10,000 आ रहा है देखो यह सब आपको आपके Excel में backward calculation मतलब यह Excel में आपको अलग से calculation करने पड़ेगी credit laser को तो आपने 6 लाग दे दी है इस मन्त में आप 6 लाग का credit यूज कर सकते हो ओके जहां तक portal की बात है 6 लाग का credit यूज कर सकते हो यह आप जो calculation करे हो back office calculation करे हो तो यह 10,000 पर month आया अब यहां पे वो क्या कह रहे है वो यहां पे यह कह रहे है कि यह जो 10,000 पर month आया तो monthly आपसे कुछ दिया जाएगा मतलब वो यह कह रहे है कि august में august में हम आपको पूरा credit दे देंगे common capital goods का लेकिन उसके आगे 5 साल याने 60 months हम आपसे कुछ लेते जाएगे आपको कुछ पे करना पड़ेगा कितना पे करना पड़ेगा तो आपको टी पे करना पड़ेगा तो आपको टी कैसे निकाला जाएगा तो देखिए टी वो यह कहते है कि जो आपने टीम निकाला 10,000 रुपे पर मन के हिसाब से अगले 60 months के लिए तो यह जो टीम आया तो टीम इंटू E by F तो हर मन का जो E by F रहेगा जैसे august मन का E by F क्या था तो august में आपका turn or था और के exam supply का 80 याने total कितना था 120 lakhs ओके यह तो august का by F forget हुआ तो 30 into 30 divided by 120 तो आपका august का payment liability 2500 आएगा ओके ओके payment liability यह आप ITC से reverse कर सकते हूँ एक difference बता देता हूँ यहाँ आपको उपर जो rule 42 में है rule 42 में D1, D2 आप यह ITC से reverse नहीं कर सकते हैं D1, D2 आपको output tax liability में है add करना पड़ेगा देहां सुनना यह output tax liability में है add करना पड़ेगा लेकिन यहाँ पे जो TER जो attributable to exam supply monthly basis तो यह जो TER आपका attributable to exam supply इसके लिए पहले तो आप reverse भी कर सकते हूँ आपके पास balance होगा नहीं balance होग monthly basis पे तो आप उसको pay भी कर सकते हो अब यह तो august का है ऐसा ही आपको हर मन्त का जो EBF रहेगा वो हर मन्त के EBF के हिसाब से 10,000,000,000,000 capital goods का आपको वो ratio में हर मन्त में अगले 5 साल pay करना पड़ेगा एक तरका यह loan जैसा है कि government ने आपको credit अभी दे दिया credit दे दिया मतलब loan और फिर proportionate exam का government मांग रहे है चलो दो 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 clear समझ में आया है यह तो था simple exam था सर इस यह मन्त में कुछ अलग से pay करने की जरुवत है कि नहीं आपको अलग से कुछ भी output tax liability में add करने की जरुवत नहीं है TIE निकालने की जरुवत नहीं है सर यह क्या होता है बताता हूँ पर यहाँ पर आपको PE जो है आईदर reverse करो या फिर आप पे करो जो भी है यहाँ पर चलिए यह तुआ case 1 अब थोड़ और advance level पर लिखे जाता हूँ आपके सामने दूसरे कोई example ऐसा भी आ सकता है कि इस मन्त में हमने जो CG1 purchase किया common capital goods मतलब exclusive वाले तो अलग कर दिये common capital goods purchase किय और CG2 का एक switching हुआ है CG2 का switching हुआ है मतलब क्या CG2 हमने purchase किया था in the month of April 10 April 2020 को हमने purchase किया 20XX ले लो कोई भी साल ले लो हमने पहले purchase किया था ओके और यह जो CG2 हमने purchase किया था एक मिनट हाँ CG2 क्या है तो CG2 earlier use in exam supply then subsequently common याने यह exclusively जब purchase किया था थे exclusively exam supply के लिए यह जोरा था April में ठीक है यह machine लेकिन in the month of August हमने इसको common में ले ली हमने common मतलब exam plus taxable या फिर ऐसा हो चुका है कि हम वो machine से दो product बना रहे थे और के पहले दोनों exam थे अब यह month से एक taxable हो गया मतलब वो machine common में आ गई अगर वो machine यहाँ पे यह पे सही बिता जस्ट मिन जस्ट मिन तोटल यहाँ एक एक मिन तोटल यहाँ एक एक मिन तो यह एक मिन तोटल 110 जाता है 80 प्लस 30 यहाँ correction कर ले न आपके sheet में corrected होगा तो कोई problem नहीं तो आप सभी जगह होई लिए गया गया आपके sheet में थोड़ा correct कर ले न उसको सभी जगह होई लिए corrected होगा तो कोई दिख्यत नहीं नहीं तो correct कर ले न यह आएगा 2727 यह भी आएगा 2727 ठीक है concept समझ लो बेटाँ ठीक है चलो अब case 2 ले ले लेता हो यहाँ पर भी change हो जाएगा यहाँ आपने change कर लेगा corrected होगा आपकी sheet में तो हो गया otherwise में change कर रहा हो चलो अब situation 1 देखो यहाँ पर दो ए निकलेंगे क्योंकि capital goods के एक situation है कि इस मन में खरीदा tax frame में commonly चेला और एक common में आया है exam से पहले exclusively exam था तब मैंने ITC नहीं लिया था ITC नहीं लिया था और वह आप common में आ गया है तो अब government कहती है कि ठीक है August मन में common में आया तो ऐसे situation में आप उसका वह भी A में ले लो याने आप अब जो है उसका ITC कितना था 4 lakhs रूपीज और 4 lakhs रूपीज मैंने तब ITC claim नहीं किये थे तो government कहती है ठीक कोई problem में अभी ले लो याने total आप electronic credit ledger को कितना transfer करोगे 10 lakhs total electronic credit ledger में आप transfer करोगे 10 lakhs ठीक है available full ITC नहीं 6 प्लस वो exam का जो भी invoice में शोन होगा वो ठीक है अब आपका TC क्या आएगा TC मतलब total of A अब A में क्या आ गया 6 प्लस जाए याने आपका घुी आएल ओदाए याने आपका ये ब्सू करूगे आपका लोदा पीक है अब देखो यहाँ पर जो TC निकला है देहन सुनना यह जो TC है आपका total 10 लाग आएगा लेकिन जब आप problem solve करगे और table में लोगे तो table में यह जो CG1 का TC है और CG2 का TC आपको यह अलग अलग लिखना पड़ेगा जैसे machinery 1 एक machinery switch हुई दूसरी machinery तीसरी machinery तो यहाँ पे मैंने 2 TC लिखे हैं क्योंकि यहाँ 2 TC लिखने का reason क्या है और यह tabular form में बहुत perfectly लिखता है तो 2 TC लिखने का reason क्या है आगे बताओगा तो TC for CG1 6 लाग हुआ TC for CG2 4 लाग हुआ problem imagine करो CG1 और इदर particular में TC लिखा है तो TC CG1 का TC 6 लाग और CG2 जो common machinery अभी आई यह shift हुई है उसका TC उसके सामने 4 लाग तो TC 6 और 4 आपको दिख रहा है उसके बाद में next लिखो TM दोनों के TM आपको अलग-अलग निकालने पड़ेंगे दोनों के TM यहाँ पे जैसे TM of CG1 तो table में imagine करो आपने machine CG1 CG2 लिख लिख लिया अब particular में TM लिख रहे हो तो TM of CG1 जो है divided by 60 दस अजार रुपय आया और CG2 का TM 6667 आया come on TM 6667 आया तो आपने टेबल में एक लिख लिया उसके बाद में आप जो TE निकाल रहे हो TEB अब थर्ड लिख रहे हो आप TE तो TE जो है अब दोनों का अलग-अलग निकलेगा TE of CG1 एने टेबल में आपने particular में TE लिख दिया CG1 का TE यहाँ पे 10 लाग into 30 divided by 110 ओके corrected होगा तो ओके otherwise correct कर लेना तो यह जो है CG1 का TE उतना ही आएगा 2727 ओके 2727 ठीक है अब यह जो आपको TE निकालना है यह machine August में खरीदी थी इसलिए आपको next 60 month के लिए क्योंकि 5 साल की life होगी तो next 60 month के लिए आपको यह ऐस तरह से reversal करना है अब जो आपका TE निकलेगा for CG2 वो आएगा जो TM divided by TM into E by F मतलब 6667 into ओके यह भी 110 आएगा तो यहाँ पर 6667 divided by 110 into 30 30 यहने 1818 यहाँ पर 1818 ठीक है 1818 तो यह आपका जो आएगा यह आएगा TE for CG2 तो टेबल में आपका TE particular में आगया CG1, CG2 का आपने लिख लिया और यह जो आपको reversal करना है यह reversal 60 months के लिए जो आपके बचेवे मन्त है उस period के लिए ही reversal करना है मतलब क्या आपने पर्चेस किया था एप्रिल तो यहाँ पे एप्रिल में जून और जुलाई क्योंकि आउगस में तो common में आ गया इसलिए एप्रिल में जून और जुलाई यह चार मेंने आपको कट करके बाकी जो बचा हुआ है 56 months उतने ही प्रिएड के लिए आपको यह reversal करना है अब यह आपको कभी कभी पूछते है कि रिवर्सल कितने प्रिएड तक करना है तो cg1 का तो 60 months आएगा और cg2 का आपको remaining प्रिएड के लिए आपको रिवर्सल करना है चलो यह हो गया यह पर लेकिन इस situation में payment भी आएगा payment मतलब TIE जिसे हम कहते है TIE TIE बस एक ही case में calculate होता है वो कौन से case में calculate होता है TIE जब आपका switching exclusive exam से common में आ जाए exclusive exam से common में आ जाए कोई machinery तो government क्या कहती है यह 4 महना तो हमने आपको पूरा credit दे दिया कितना 4 लाग रुप है लेकिन यह 4 महन जो आपका यहां पे use हुआ है लाँ सुनिएगा यह 4 मेना जो आपका use हुआ है यह किस के लिए use हुआ है और के यहां यह जो use हुआ है exclusive exam के लिए तो वो proportionate credit जिसको हम TIE करेंगे और के for these 4 months हम calculate करेंगे तो वो देखो क्या कहते है amount to be added amount to be added in output tax liability और कितना तो यहां पे वो क है ते calendar quarter के हिसाब से हाँ TIE आपको calendar quarter के हिसाब से निकालना है मतलब पहला calendar quarter April में June और दूसरा कब सी चिंगों August में यह जुलाई और August तो जुलाई यह पाट हो गया तो ऐसे case में आपके दो quarter हुए तो 5% per quarter okay 5% per quarter of that 4 lakh यह आपको output tax liability में add करना है यह आपको जो TIE है यह दो आपको reverse करना है आपकी credit से reverse करना है और यह जो है TIE यह आपको output tax liability में add करना है समझ मैं तो यहाँ आपका payment liability आजाएगा क्यूंकि हमने exam के आपको पूरे credit दिये जबकि यहाँ पे जो आपने कुछ period के लिए किसके लिए यूज किया था आपने exclusively exam के लिए यूज किया था उ तो यह था case 2 उसके बाद में एक situation और आ सकती है और कि इसके अलाब आपकी कोई situation नहीं आएगी क्या कि कोई ऐसी machine है जो आपने commonly purchase किये इस month में in the month of August और एक machine है CG3 जो पहले taxable के लिए use होती थी come on पहले taxable के लिए exclusively use होती थी जैसे कोई आपने in the month of में in the month of में CG purchase किया जो exclusively taxable supply के लिए use हो रहा था इन्वाइस में 3 लाख रुपए उसका GST था जो आपने ITC ले लिया come on आपने उसका ITC ले लिया 3 लाख रुपए का चलिए अब law क्या कहता है law यह कहता है कि इस month में मैं electronic credit laser को कितना transfer करूगा अब आपके सामने दो machine है CG1, CG3, okay CG1 और CG3, CG1 का तो credit क्रडिट लोगा क्योंकि इस month का है वो electronic credit laser को transfer कर दोगा CG3 का credit मैं नहीं लोगा क्योंकि इसका credit already ले चुका हो दोनों में different situation समझे लो case 2 में exam का common में आया तो उसका credit नहीं लिया था इसलिए अभी पुरा लिया और payment करवाया पुरा लिया और payment करवाया यहां पे मैं जो है वो taxable exclusively taxable की machinery common में आई तो मैंने credit already ले चुका था इसलिए अभी मैं कुछ भी नहीं लोगा मतलब मैं electronic credit laser को transfer करूगा और वो कितना transfer छे लाग रुपए ठीक है यह छे लाग रुपए transfer करने के बाद okay ख्याल रहे मैंने लिया don't avail ITC of CG3 because it was already taken in the month of May अब उसके बाद में TC हाँ अब ख्याल रहे यहां पे TC बदल जाता है अभी तक हमने क्या देखा जो तुम्हारा A है क्यों जा रहा है इतना बड़ा comparative example है अभी तो हमने क्या देखा गिर जो तुम्हारा A होगा उतना TC में आएगा okay यहां पर भी जो तुम्हारे दो A है तो दो TC बने लेकिन यहां पर दियान रखना यहां पर थोड़ा फरक पड़े जाता है यहां A जो है 6 लाक है और मैंने taxable machinery का जो common में आई है उसका credit नहीं लिया लेकिन यह TC दोनों का रहेगा come on TC दोनों का रहेगा मतलब आपका TC for CG1 और TC for CG2 दोनों के लिए लेना पड़ेगा तो यहां पे 6 लाक और CG2 का जो GST था 3 लाक क्यों क्योंकि इसके आगे आपको reversal दोनों के करने पड़ेंगे क्योंकि दोनों commonly में accordingly दोनों का TM निकलेगा और के यहां पे इसका जो TM निकलेगा 10,000 और इसका जो TM निकलेगा 5000 और दोनों का TE निकलेगा बस यहां पे थोड़ा correction कर लेना यहां पे दोनों का TE निकलेगा और के यहां पे 110 ची है और के तो यह 2727 टी निकल गया और कैप इसका भी CG3 क अभी क्योंकि इसके आगे वो commonly use हो रहा है exam के लिए भी use हो रहा है तो into 110 तो यह कितना हैगा just a minute 5000 divided by 110 into 30 मतलब 1363 okay 1363 यह reversal करना है अब आप कहोगे sir कुछ payment करना है क्या payment कुछ भी नहीं करना है क्योंकि यहाँ payment इसलिए मांगा TIE यहाँ निकला क्योंकि आपने exam के पूरे credit ले लिये थे तो आपको जो exclusively exempted period था उसका कुछ पे तो करना पड़ेगा यहाँ तो taxable है क्योंकि हम निकाले क्योंकि हमने तो यह taxable के लिए use किया था तो उसका दौम credit पूरा मिलेगा और जब से comment में आया तब से आगे हम TIE निकालेंगे और monthly basis पे EBF में यहाँ पे पे कर देगे तो यह तीन situation बेटा यह तीन situation समझ में आईए या नहीं आईए जो भी correction किये अगर आपके chart में already corrected है तो कोई problem नहीं तो यह correction कर लो यह समझाओगा जोर से बोलो yes sir और एक बार फिर से एक बार फिर से एक लाइन में बता दू देखो कभी-कभी तो सीधा-सीधा problem आएगा कि यह मंत में यह machinery use की है यह exclusive है यह exclusive है यह common है तो वो तो simple problem है कभी-कभी problem ऐसा आएगा कि पहले exam में था अब वो common में आया पहले taxable में था और common में आया कभी-कभी तो ऐसा भी आएगा दोनों भी situation आ जाएगी कि यह मंत में भी खरीदी exam common में आया और taxable common में आया तो आपको किस तरह से situation को handle करना है ओके बोलिए चलिए done ओके समझाओगा तो आपको express करना है ठोको like देखा फिटा मैं अब revision में इतना ही समझा सकता हूँ इतने जादा तो नहीं चलो चार्ट पे आ जाते हैं चार्ट पे आ जाते हैं और यह चार्ट को अब इस example से समझने की कोशिश करते हैं case 3 में हाँ एक important point है case 3 में भी यह आपको जो यह pay करना है month twice देखो एप्रिल में में जून जुलाई हाँ बरबर है यहाँ पे भी जो आएगा 57 months आएगे 57 months आएगे बरबर है में जून जुलाई 3 months आएगे 57 months आएगे ठीक है एक बात फीर से taxable हमें यहाँ कुछ भी pay करने की जरूबत नहीं है पहली बात ओके टीसी वाले में गड़ब हो जाते हैं जब आप कोई taxable वाला मशनरी common में आयां में में मैंने यहाँ पर थोड़ा में slow चल रहा हूँ मुझे पता है पर समझ लो में मैंने CG3 खरी रहा था मशन खरी जो exclusively taxable में थी तब मेरा कोई भी exempt के लिए वो use नहीं हो थी मैंने पूरा credit ले लिया अब government कहते है credit ले लिया कोई problem नहीं पर वो मशनरी अब आपका exempt और taxable में आ गई है तो अब credit लिया तो देखो यहाँ तो मैंने exclusively taxable के लिए यूज कर दिया था ठीक है done अब वो आगे क्या कहते है कि वो आगे कहते है यहाँ पे especially case 3 में कि आप वो 3 लाग का फिर से तो credit नहीं लोगे ने in the month of August इसलिए credit आप 6 लाग का लो क्योंकि उसका credit आप already ले चुके हो पूरा तो अभी यह मंद में कौन सी machine खरी दिया आपने cg1 तो आप 6 लाग कई credit ले लो अगे तो यह जो है यहाँ पर आप जो credit लो वो यहाँ पर 6 लाग का लो जो cg3 machinery है जो आपने पहले exclusive taxable के लिए यूज किया हम वो tc में सिव इसलिए ले रहे है क्योंकि इसके आगे वो exam के लिए भी तो proportionate te निकालना पड़ेगा तो वो electronic credit legend में उसका credit add नहीं होता है लेकिन वो tc के लिए tm के लिए और te के लिए consider की जाती है ठीक है और उस machinery का next 57 months जो है te निकाल के proportionate pay करना पड़ेगा बहुत simple logic है और यहाँ आपको TIE पे करने की जरुवत नहीं है क्योंकि यहाँ पे टी आई इसले लिया था क्योंकि हमने exam का पूरा credit electronic credit legend में transfer कर दिया और कुछ period के लिए तो वो exclusively exam का था ना तो उस period का 5% per quarter निकाल के reverse किया लेकिन यहाँ पे तो वो taxable के लिए यूज था उसका मैं pay क्यों करूँ क्योंकि वो period में तो मैं taxable के लिए यूज कर रहा था इसले यहाँ TIE देनी की जरुवत नहीं है simple line में मैं कहूँ तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से पढ़ो logically पढ़ो हर चीज के लिए यह मत बोलो कि lecture दो lecture दो यार आपने पढ़ा हुआ है अच्छे से थोड़ा time देखे पढ़ो तो बिल्कुल logically समझ जाएगा आपको ठीक है तो अब यहाँ पे यह तो slow करकी ले रहा हूँ मैं बहुत अच्छे से समझा रहा हूँ आपको ठीक है तो ऐसे situation में ओके यहाँ TIE बस एक ही case में निकालना पड़ता है TIE एक ही case में निकालना पड़ता है अगर कोई exclusively exam वाला machine common में आ गया ठीक है तो चलिए तो देखें यहाँ पे मैंने चार्ट में लिया है हम यह जो अब मैं step by step लेता हूँ यह जो बेटा TIE यहाँ पे C जो है common machinery इसमें A जो है A मैंने दो पाट किये input tax on capital goods not covered under A और B that is common capital goods तो input tax on capital goods purchase during a month यहने हमारा CG month CG और input tax on capital goods earlier covered under A but subsequently get covered under C मतलब क्या तो exam से common में आया इसका यह A और यह A life of capital goods आपको पांस सल अजिम करनी पड़ेगी और इस मन पे जो capital goods खरीदा उसका input tax plus जो exam से common में आया यहने हमारा CG2 वो उसका total credit आप electronic credit laser को transfer कर सकते हों लेकिन अगर कोई situation ऐसी है जो taxable से common में आया तो उसको आप electronic credit laser में transfer नहीं करोगे पर TC निकालते वक आपको तीनो capital goods लेना है जो इस मन्त में खरीदे उसका TC plus जो exam से common में आया उसका TC plus जो taxable से common में आप TC के लिए आपको सारे ले लेना है लेकिन credit transfer करने के लिए आपको सी भी दो एक ट्रांसपर करना है और TI कब निकालना है अगर आपका कोई situation ऐसा है जो exam से यहने clause A से clause C में आया common में आया तो ही TI निकालना है और वो TI 5% per quarter जो calendar quarter आपको लेना है उसके base पे आपको निकालना है ठीक है अब next यहाँ पे समझो कि यह जो TC निकला यह TC को यहाँ पे TM निकालना है divided by 60 करना है बहुत simple है और उसके बाद में T ही तो E by F के ratio में है अब जो भी common में आगे उसके आगे remaining life G होगी remaining life G होगा उसके लिए आपको उसका TE निकालना है और यहाँ ख्याल रहे है जो आपका TE आएगा वो reverse होगा balance नहीं होगा तो pay होगा लेकिन जो आपका TIE आएगा वो reverse नहीं होगा वो आपके output tax liability में ही add किया जाएगा और चलिए अब तो confidence तभी आएगा वेटा यह जब आप कुछ problem solve करोगे minimum 2 से 3 problem specially rule 43 पर solve करो तो ही आपको confidence आएगा डन ओके चलिए तो मैंने यहाँ जो है rule 43 ले लिया है इस तरह से इस तरह से बेटा हमारा जो है rule section 17 1 2 3 उसके बाद में sorry sorry 4 बागी है 4 भी ले ले लेता हूँ 4 5 तो हो गया 17 4 यह मैं नहीं यहाँ लिया है 17 4 right side 17 4 बागी हूँ अभी ले लेता हूँ 17 4 क्या कहता है specially for banking और financial institution के लिए उन्हा नहीं option दिया है क्योंकि banking और financial institution में interest यह exam supply होता ही है okay उनका main revenue interest और मैंने यह कहा है वैसे तो इंडिया में किसी को भी interest यह discount on loan advances और deposit मिलता है तो वो 17 section के लिए exam नहीं माना जाएगा except द्हान सुनिएगा except okay banks और financial institution ठीक है लेकिन द्हान से सुनों bank और financial institution होगा तो उनके लिए interest discount यह सब exam आने जाएगे मतलब bank का जैसे बहुत सा revenue taxable है बहुत सा exempt है जैसा interest का लेगे है तो banking sector को दो option दिए है कौन से दो options दिए है नतलब banks, FI और NBFC को option one option one यह है कि भाई वो यह rule 42-43 के formula लगा है 42-43 के formula लगा है और जो भी उनका D1, D2 है या इधर T.E है वो pay करे या T.I.E जो है वो pay करे ओके जो भी है either option one लगा है या next okay next यहाँ पे option two लगा है उनके लिए second option बड़ा अच्छा option दिए option two क्या करे to avail every month amount equals to 50% of eligible ITC in that month and balance 50% lapse मतलब क्या option one नहीं लेना है तो option two में वो यहाँ पे simple way में जितना भी month का ITC होगा except block credit जिसका भी इतना भी month का ITC होगा except block credit ओके वो यहाँ पे उसका flat 50% ले ले और flat 50% lapse करवा दे conditions क्या है condition for choosing option 50% available the same company or institute shall not avail credit of inputs और input service which are used in non-business तो जब आप 50-50 करोगे तो जो भी आपका credit है उसमें से non-business वाला आपने पहले reduce कर देना block credit वाला second second block credit वाला वो भी less कर देना यह दो less करने के बाद जो बचेगा उसका 50-50 करना है मतलब 50 ले लिया 50 शोड दिया तीनों का input capital goods और input service का withdrawal option once exercise shall not be withdrawn during remaining यह option अगर banking company ने ले लिया तो फिर remaining tax period के लिए वो withdraw नहीं कर सकता है और 50% of ITC restriction shall not apply when such supplies are made between the branches अब ख्याल है अगर deemed distinct person का है जैसे bank की कोई branch से आया है तो जो अपने ही DDP से आया है related नहीं DDP से आया है वो उसका आपको 100 मिल जाएगा उसका आपको 100 मिल जाएगा ठीक है जो remaining बचा उसका आपको 50-50 करना है समझ लो मेरा total ITC है मैं solve कैसे करूगा steps कैसे लोगा मेरा जो total ITC है यह total ITC में से पहले में 3 लेस कर दूगा एक अगर कोई non business वाला है तो लेस कर दिया block credit वाला है वो लेस कर दिया plus मेरे GDP का है तो वो भी लेस कर दिया वो तीनों लेस करने के बाद जो बचा उसका 50-50 डिवाइड होगा 50 credit मिल जाएगा 50 laps हो जाएगा अब जो मैंने मेरे GDP का अलग किया है उसका मुझे 100 मिल जाएगा 100% ITC मिल जाएगा तो यह था वेटा regarding to यहाँ पे 17.4 ठीक है तो यह हमने देखा इस तरह से हमने यहाँ complete किया 17.4 अच्छे से समझी में आया आपको yes or no एक करेक्शन कर ले ना यह चार्ड में यह जो है एक करेक्शन करेक्टर होगा तो कई प्रॉब्लम ने करेक्शन कर लेना आपके श्री अच्छन कर लेना यह जो है जो है तफ तब डर गोच्या अब आते हैं नीचे section 19 पे job work वैसे job work के लिए बिटा मैंने बहुत detailed discussion में separate video डालाई है उसमें सारी बाते आपके clear हो जाएगी पर समझा देता हूँ section 19 क्या कहता है section 19 कहता है कि अगर principal ने job worker को goods भेजा धन सुनिएगा job worker को goods भेजा inputs और capital goods भेजा तो remote करती वक यहाँ पे rule 55 के चालन बनाओ that's all अब job worker को मैं दो तरसे goods भेज सकता हूँ एक मेरे premises में आने के बाद job worker को भेजा यहाँ पे registered person ने या directly भेजा दोनों allowed है अगर मेरे premises से आने के बाद भेज रहा हूँ तो rule 55 चालन बनाना पड़ेगी direct भेज रहा हूँ तो supplier को bill to ship to बनाना पड़ेगा bill to मेरे को shift to मेरे को next यह 19 कहता है अगर आप job worker को भी भेजते हो तो आपके credit continue हो जाएगे मतलब क्या मैंने goods receive करते ही ITC ले लिए सुनो receive करते ही ITC ले लिए और बाद में मैंने job worker को भेजा इवंदो मैंने job worker को भेजा मेरे credit continue रहे है यह direct भेजा तो भी मैं उसके credit ले सकता हूँ लेकिन अगर आपने जो input job worker को भेजा वो एक साल के अंदर नहीं आया और कि एक साल के अंदर नहीं है within one year और इसको extension भी है for further one year नीचे extension दिया हुआ है subject to reasonable cost तो एक साल plus extension मिल गया तो एक साल नहीं आया है तो उसे supply माना जाएगा और supply जिस दिन आपने rule 55 चलान बना के वेजा उस दिन का supply माना जाएगा और GST देना पड़ेगा या जिस दिन directly भी जाओगा तो job worker को receive हुआ उस दिन का supply माना जाएगा capital goods capital goods तीन साल का time दिया है और extension दो से यहां correct कर ले न extension 2 years for capital goods तो यहां पर दो साल तो extension जो है दो साल का यहां पर एक साल और दो साल capital goods का further extension है ठीक है तो यह जो है वेटा यहां अगर capital goods भी रिस्यू नहीं हुआ तो वो situation में जहां तक देखा जाए तो उसे भी supply माना जाएगा लेकिन एक ख्याल रहे है यह जो condition है वन यह और थी यह यह more die jigs, fixtures और tools को applicable नहीं है ठीक है इसको applicable नहीं है यह जो condition है मतलब अगर आपने यह एक साल या आगे द्याइन दे कि दो साल या आपने आगे दो साल में 1 year और 3 years में या extended period में आपने नहीं लाया तो भी चलेगा और उसके बाद मैं यहां किस तरह से details देनी है यह मैंने यहां पर दिया है यह तो आपरेड कर सकते हो तो यह section 19 था चलो अब ISD input service distribution इसका credit देख लेते हैं ISD का meaning जो दिया गया है ISD एक office होता है मतलब आपकी बहुत सारी branches से same state में different state में तो input service बहुत सी बार commonly use होती है और वो commonly input service का distribution कैसे किया जाएगा हर branch में उसके बारे में section 20 इन्होंने बनाया और ISD का distribution completely इन्होंने बताया ठीक है तो हर branch में कैसे distribute होता है ISD कोई person नहीं होता है यह आपका office होता है जहाँ जो input services है यह input services के सारे invoices जमा किये जाते है उसके credit लिये जाते है और अपने ही branch को credit distribute किये जाते है in the form of CGST, HGST, IGST और ETGST जिसमें same permanent account number मतलब वो अपने ही branches में distribute होगे जिसका pan common pan रहेगा उसके बाद में next input service distributor जो है okay यह distribute कैसे कर सकता है credit इसका example भी मैं लोगा वो central tax का credit central tax यहाँ पे IGST में convert करके दे सकता है मतलब क्या मतलब IGST के यह ISD के पास अगर CGST का credit पड़ा हुआ है सब input services का जितनी भी input services business में use की गई है वो सारी input services का credit ISD जो आपका एक office आपने register करवाया उसमें चले जाएगा और वो CGST का credit same state में बाते हैं तो same state में CGST में बातेगा और other state में बातेगा IGST में convert करके IGST का credit वो अगर उसके पास IGST का credit है तो वो IGST में भी बात सकता है या convert करके CGST में भी बाट सकता है या SGST में भी बाट सकता है और कि पर नॉर्मली वो IGST का credit IGST में ही बाटते है क्योंकि IGST का credit सबी जगा मिलता है इसलिए उसको convert करने की जरुवत नहीं होती है law कहता है कि उसको convert कर सकते है लेकिन नॉर्मली रूल जब पढ़ते हो तो IGST का credit वो IGST में बाट देता है और तिसरा SGST होगा या UTGST होगा तो SGST का credit सेम स्टेट के ब्रांच पर बाटना है जो separately registered है तो वो as a SGST बाटेगा और दुसरे स्टेट में बेजना है तो as a IGST बेजेगा तो यह वो convert करके बेज सकता है conversion के अपने restrictions है यह restrictions मैं आपको समझा देता हूँ मैं read करके समझा रहा हूँ तो ध्यान से देखिएगा पहला restriction यहाँ पर conversion के क्या है input service distributor में distribute the credit of central tax integrated tax, state tax in a following conditions नेमली पहला ISD चालान जब यो distribute करेगा तो अपना ISD का जिस पर ISD का registration number होगा वो चालान योज़ करेगा restriction on credit distribution वो उतना ही credit distribute करेगा जितना common input service का credit जमाऊगा common input service का credit जमाऊगा उसके बाद में one to one basis अब यह one to one basis क्या है पहले तो औके यहाँ पर अगर कोई input service exclusively यही branch में use हुई unit one में हुई तो उसका credit वो उसको ही distribute करेगा और किसी को नहीं करेगा हाँ ऐसा होता है कि कभी-कभी यह branch में credit service use हुई exclusively commonly नहीं exclusively यह branch में service use हुई है तो वो situation में यहाँ पर bill चले गया हमारे head office पर ISD registered है तो जिसका credit उसको ही जाएगा उसके बाद में next pro rata distribution इसमें दो point है pro rata distribution यह जो है वो कैसे करेगा pro rata distribution ओके वो यहाँ पे इस तरह से करेगा कि अगर कोई ऐसे input service का bill है जो commonly है दो branch का तो अगर वो दो branch का दो unit का है तो वो दो unit में ही distribute करेगा अगर कोई bill तीन unit का है तो वो तीन unit में ही distribute करेगा और अगर सारे units का है तो सारे units में distribute करेगा तो यह जो distribute करते वो किस बात का क्या रखेगा देखो D point पढ़ता हूं the credit of tax credit input tax attributable to more than one recipient shall be distributed on pro rata basis of turn over in state or union territory of recipient during relevant period to aggregate turn over to all such recipient to whom the input service is attributable and which is operational incurrent year during the state relevant period अभी हाँ relevant period का मैंने चार्ट में लिया है पर बड़ा important है relevant period मतलब आपको last tax period लेना है याने उस state का जो turn over था क्योंकि हम यह tax period में distribute कर रहे है तो अगर आप यह tax period में distribute कर रहे है तो आपको जो लेना है last tax period लेना है तो last sorry last financial year लेना है sorry tax period मतलब यहाँ पर last quarter नहीं last month नहीं आपको last financial year लेना है लिख दो आप पर relevant period याने last financial year का आपका जो यहाँ पर turn over in state होगा उसके basis पर यह financial year में सारे tax सारे tax period में distribute किया जाएगा तो यह हर मन्त में या quarter में जो distribution होगा तो last financial year का जो turn over है उसके basis पर होगा तो individual branch का जो turn over in state था अब समझ लो यहाँ पर दो branch में distribute करना है तो दो branch का जो total turn over है into individual branch का जो turn over है वो ratio में distribute किया जाएगा on pro rata basis ठीक है अगर last financial year का turn over available नहीं है तो फिर आप last tax period का भी turn over ले सकते हो और उस ratio में आप distribute करोगे example की तोर पे मैंने example से आपको और अच्छे समझ बहाएगा देखिए V smart limited or registered person of goods having head office at Pune also registered as ISD furnishes following information for the July 2018 whatever it may be training servicely input service वो use exclusively in unit 3 उसके बाद में advertisement 1, 2 और 3 में use किया गया उसके बाद में auditing 1, 2, 3, 4 में use किया गया और tour operator unit 1 में use किया input service available for the employee of vacation total यह यहाँ पे दिये है जो उन्होंने ITC लिया हुआ है just a minute बेटा अब यहाँ पे देखिएगा total turnover of units ending in March 2018 last financial year का turnover unit 1 का, 2 का, 3 का भी दिया है और 4 का भी दिया है total यहाँ पे दी हुई है ठीक है अब आपको allocation कैसे करना है table भी बहुत अच्छा बनाया है मैंने पर आप question है कि problem solve करो question कैसा उसके basis पे है training, training जो service है वो unit 3 की है और उसका मेरे पास CGST और SGST है अब देखो यहाँ पे head office एने पूने में है मतलब आपका ISD registration पूने में है और next नीचे जो दिया है उन्होंने यह देखो unit 1 is located in पूने 2, 3 and 4 are located in Mumbai, Delhi and Gujarat मतलब 2 महराश्र का है 3 देली का है और 4 गुजरात का है तो अब पूने ISD से unit 1 भी पूने में है तो मैं जब इसका CGST, SGST बाटूगा तो IGST में convert नहीं करूगा उसका CGST और SGST एक मिनुट सोरी सोरी वो unit 3 में दिया हुआ है मतलब मैं उसका बाटूगा यहाँ पे डेली में तो अगर मैं यहाँ पे उसका डेली में बाट रहा हूँ तो मुझे convert करके बाट ना पड़ेगा CGST और SGST को convert करके बाट ना पड़ेगा तो यहाँ पे मेरे पास training का credit था 29,000, 29,000 जो credit मैं ने लिया था, ISD ने लिया था और यह उसको कहाँ बाट ना है, डेली में, यूनिट 3 में तो वो उसको as a IGST बाट देगा ओके distribute कर देगा दूसरा advertisement, यह तीन यूनिट का है advertisement तीन यूनिट का है तो यहाँ पे advertisement का IGST 48,000 मेरे पास था advertisement का IGST 48,000 था अब वो मुझे unit 1, 2 और 3 में बाट ना है, unit 1 पुने में, unit 2 वो भी महराष्टर मुंबई में unit 3 जो है, वो देली में तो ख्याल रहे, यह जो IGST का credit, मैं as a IGST बाट हुगा, वो convert क्यों करो ओके वो तो सभी जगा credit में लेगा तो अब मुझे बाटते वक कैसा लेना है तो मुझे यह 3 unit के ही turn or लेना है, मतलब यह 3 का जो total आता है, तो into 30 divided by total, जो भी आएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे 125 इसका total आएगा, तो into 30 divided by 125, into 20 divided by 125, into 75 divided by 125, और वो मैंने as a IGST बाट दिया, उसके बाद मैं auditing service, यह चारो units की है, और यह मेरे पास CGST और HGST फॉर्म में है, तो मेरे पास CGST और HGST फॉर्म में है, अभी चारो unit को बादा है, तो उसके turn or के ratio में बाट होगा, तो unit 1 और 2 तो महराश्न में है, इसलिए कोई दिक्रत नहीं है, इसको as a CGST or HGST बाट दूँगा, लेकिन unit 3 और 4 अधर स्टेट में, इसलिए इसको as a IGST बाट दूगा, calculation आपने चेक कर लेना, और उसके बाद में, tour operator, tour operator block credit है, धान से सुनिएगा, tour operator block credit है, वो block credit हो, या exam का, इसका, ISD का इसके लेना देना नहीं, ISD का काम है बाट देना, जिसको वो बाटेगा, वहाँ वो credit block होगा, इसलिए वो unit 1 को जो है, वो बाट देगा, unit 1 जो है, उसका credit नहीं ले पाएगा, तो इस तरह से distribution हम कर सकते हैं, revision में जितना possible था, मैंने यहाँ पर कोशिश की है, notes भी आपको दिये, charge भी आपको दिये, यहाँ पर, I hope आपको यह clearly समझ भाया होगा, यह समझा है नहीं समझा, बोलिए वेटा, yes or no, समझा है नहीं समझा, चल, done, आपको आपको पर। कोई बात नहीं बटा मैं यहाँ पर पूरा ITC का चार्ट एक बार फिर से अपडेट कर दूगा पूरा है मतलब जितने भी पेज़ेस मैंने यूज़ के ITC में एक बार अपडेट कर दूगा next यहाँ पर आपको section 18 का चार्ट आएगा एक काम करो मैं telegram link में मैंने एक-एक page दिया हुआ है क्योंकि मैं साथ-साथ में बना रहा हूँ एक-एक page दिया है मैं साथ-साथ में बना रहा हूँ don't worry मैं पूरा ITC का including section 18 18 में इसमें आड कर देता हूँ तो including section 18 वो पूरा मैं आड कर दूगा अगर आप final level पे होता हूँ अभी अभी मैं आपको आदी घंटे में update करके देता हूँ ठीक है पूरा ITC एक साथ आपको notes दे देता हूँ फिर जो pages आपके print नहीं हुआ है वो pages ने आप में print ले लेना thank you बेटा चल आज का session थोड़ा slow लिया मैंने एक बार फिर से कुछ question ऐसे आ रहेगी सर ये chart का page नहीं print हो रहा है या नहीं आ रहा है तो don't worry मैं एक साथ पूरा chart जो है यहाँ पे डाल देता हूँ पूरा ITC एक ही इसमें जितने भी उसके 4-5 pages है मैं एक पूरा ITC का डाल देता हूँ तो आपको सारे pages एक साथ मिल जाएगे ओके तो आज यहीं रुखते है हाँ इसके बाद का section 18 और payment of tax उस पे session लोगा section 18 ITC का और payment of tax उस पे हमारा एक गंटे का session चलेगा ठीक है चल आज यहीं रुखते है नेक्स session में आगे continue करेंगे ठीक का हुआ है आज